नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग NTPC previous years का पार्ट टू करने वाले हैं। पार्ट वन हम लोगों ने देखा। मैं आपको रेगुलर NTPC और ग्रुप डी का प्रीवियस ईयर सेट करवा रहा हूँ। साथ ही जो एक्स्ट्रा फैक्ट होता है जिससे आपको समझने में आसानी हो, हेल्प मिले, वो भी मैं बताता हूँ। एक छोटा सा वीडियो होता है, एक छोटा सा सेशन होता है, आप लोग ज़रूर ज्वाइन किया करो, इससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी और अपने आप को जांचने का मौका भी मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने क्या आता है? आपके सामने है, कौन सी दो टीमों ने पहला आधिकारिक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच सबसे पहले खेला था? ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया ने ये दोनों मिलकर के पहला आधिकारिक अंतर्राष्ट्रीय मैच खेला था। अच्छा, ये खेला कब था? तो ये 1877 ईस्वी में पहला मैच हुआ था जो कि टेस्ट हुआ था। ठीक है, ध्यान में रखिएगा, टेस्ट मैच आयोजित किया गया था मेलबर्न में 1877 ईस्वी में। अच्छा, क्रिकेट का जन्मदाता किसको कहा जाता है? तो इंग्लैंड को कहा जाता है, ये भी ध्यान रखिएगा, क्रिकेट का जन्मदाता इंग्लैंड को कहा जाता है। अच्छा, क्रिकेट की जो सर्वोच्च संस्था होती है आईसीसी, आपने नाम सुना होगा आईसीसी का। आईसीसी आईसीसी का जो मुख्यालय है फ्रेंड्स वह दुबई में है। ठीक है, इसे ध्यान में रखिएगा। तब आपके मन में ये सवाल आता होगा कि भारत में क्रिकेट की देखरेख कौन करता है? तो बीसीसीआई। कौन? बीसीसीआई ये करते हैं भारत में क्रिकेट की देखरेख। अच्छा, बीसीसीआई का जो प्रमुख है अभी, सॉरी अध्यक्ष जो है अभी कौन है वो? सौरभ गांगुली, इसे भी ध्यान में रखिएगा। क्रिकेट से जुड़ी कुछ मैं शब्द बता देता हूँ, जैसे chinaman, slip point, popping crease, ये सभी शब्द क्रिकेट से संबंधित है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आग, अगला प्रश्न है आपके सामने, पाकिस्तान में थार रेगिस्तान से जुड़े रेगिस्तान को क्या कहा जाता है? तो पाकिस्तान में जो थार रेगिस्तान है उससे जुड़े रेगिस्तान को चोलिस्तान कहा जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। ठीक है, चलिए मैं आपको ये भी बता देता हूँ गोबी के बारे में। गोबी जो है फ्रेंड्स, ये रेगिस्तान मंगोलिया और चीन के क्षेत्र में आता है। ठीक है, इसे ध्यान रखिएगा। गोबी कहाँ आता है? गोबी जो है मंगोलिया और चीन के क्षेत्र में आता है। अच्छा, विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन है? वह है सहारा रेगिस्तान। कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स? ये उत्तरी अफ्रीका में स्थित है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से किसे मार्श गैस भी कहा जाता है? निम्नलिखित में से किसे मार्श गैस भी कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मीथेन। मीथेन को फ्रेंड्स मार्श गैस भी कहा जाता है। अच्छा, मार्श गैस यानी कि मीथेन। अच्छा, आपने सुना होगा एक प्राकृतिक गैस का नाम, उसमें जो है मुख्य रूप से मीथेन ही पाया जाता है, जिसकी जिसकी प्रतिशत होती है 80%। अच्छा, आप, आप समझ, आप, आप सोच रहे होंगे ये प्राकृतिक गैस होता क्या है? तो प्राकृतिक गैस फ्रेंड्स ब्यूटेन और प्रोपेन, आपने नाम सुना होगा। तो ब्यूटेन और प्रोपेन को जब मिला दिया जाता है तो प्राकृतिक गैस का निर्माण होता है। इसी प्राकृतिक गैस को फ्रेंड्स जो आप लोग सिलेंडर में यूज करते हो गैस, उसको उच्च दाब और यानी कि उच्च दाब पर द्रवित करके सिलेंडर में भरा जाता है प्राकृतिक गैस को। ठीक है, और वही गैस हम लोग यूज करते हैं खाना पकाने में। ठीक है, अच्छा, अक्रिय गैसों की संख्या कितनी है? अभी छः है, ठीक है। अच्छा, रेडॉन गैसीय तत्वों में सबसे भारी होता है, इसे भी ध्यान में रखिएगा आप, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला है ब्रिक्स। ब्रिक्स में अक्षर बी किस देश को प्रदर्शित करता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ब्रिक्स में अक्षर बी किस देश को प्रदर्शित करता है, यानी कि किस देश को दर्शाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ब्राजील। ब्रिक्स में अक्षर बी ब्राजील को दर्शाता है। तब आपके मन में ये सवाल आता होगा, आर आई सी एस ये सभी कौन कौन से देश हैं? चलिए मैं आपको फुल फॉर्म बताता हूँ। बी से हो गया आपका ब्राजील, आर से हो गया आपका रसिया, आई से हो गया अपना देश इंडिया, सी से हो गया चाइना, एस से हो गया आपका साउथ अफ्रीका। देखिए एग्जाम में आपसे क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं, कहाँ से? आपसे पूछा जाएगा कि ब्रिक्स में साउथ अफ्रीका कब जुड़ा? कौन? साउथ अफ्रीका कब जुड़ा ब्रिक्स में? तो ध्यान में रखना है 2010 में जुड़ा था साउथ अफ्रीका, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन है साइप्रस की राजधानी कौन सी है? साइप्रस की राजधानी कौन सी है? तो Nicosia, option number A right होगा। चलिए इसमें कोई उतना दम नहीं है। अगला देखते हैं, अगला है पृथ्वी का आकार कैसा होता है? पृथ्वी का आकार कैसा होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, चपटा गोल होता है, ठीक है। पृथ्वी का आकार जो है चपटा गोल नारंगी के समान होता है फ्रेंड्स, ठीक है। पृथ्वी जो है आकार में पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है, इसे भी ध्यान में रखिएगा, पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है पृथ्वी आकार में। अच्छा, ये आपको पता होगा पृथ्वी अपने अक्ष पर कितने डिग्री झुकी हुई है? तो साढ़े तेईस डिग्री, इसे ध्यान में रखिएगा। पृथ्वी जो है फ्रेंड्स सौरमंडल का एकमात्र ऐसा ग्रह है जिस पर जीवन पाया जाता है, ठीक है, जिस पर हम लोग रहते हैं, ठीक है। देखिए पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है। साथ ही अगर बात की जाए पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास, ये मैंने आपको पिछले वाले एनटीपीसी का उसमें करवाया था। तो ध्रुवीय व्यास जो है पृथ्वी का कितना होता है? बारह हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर, ये होता है पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं एक्स्ट्रा फैक्ट बताता हूँ। जैसे मैं आपको रेगुलर पंद्रह क्वेश्चंस करा रहा हूँ, लेकिन इससे निकल के आने वाला क्वेश्चन जो होता है वो तीस पैंतीस के बराबर हो जाता है, ठीक है, और आपको अच्छे से समझ में भी आती है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्या है क्वेश्चन। अगला है अरुणा आसफ अली को कहाँ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ध्वज फहराने के लिए याद किया जाता है? कहाँ इन्होंने जो है ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ध्वज को फहराया था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि भारत छोड़ो आंदोलन में। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान अरुणा आसफ अली को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ध्वज फहराने के लिए याद किया जाता है। अच्छा, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो 9 अगस्त 1942 को। कब? 9 अगस्त 1942 को जो है इसकी शुरुआत हुई थी, इसे आप ध्यान रखिएगा। इसी आंदोलन में जो है फ्रेंड्स गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया था। ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि गांधी जी के द्वारा करो या मरो का नारा किस आंदोलन के दौरान दी गई? तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान, ठीक है।
आपके सामने है एक असहयोग आंदोलन, इसकी शुरुआत 1920 में हुई। सविनय अवज्ञा आंदोलन, इसकी शुरुआत 1930 में हुई, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है वास्को डिगामा भारत कब आया था? वास्को डिगामा भारत कब आया था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि चौदह सौ अंठानवे में। चौदह सौ अंठानवे में वास्को डिगामा भारत आया था। कहाँ पे आया था? तो कालीकट बंदरगाह पहुंचकर भारत में यूरोप के जो बीच है नए समुद्र मार्ग की खोज की थी इन्होंने ही, ठीक है। अच्छा, वास्को डिगामा कहाँ का यात्री था? तो वास्को डिगामा पुर्तगाली था, यानी कि पुर्तगाल से आए थे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, अगला है आप लोगों के सामने मंगल ग्रह के बारे में। मंगल ग्रह के कितने चंद्रमा हैं? बहुत से बच्चे चंद्रमा मतलब नहीं समझते हैं, तो आप लोग जान लीजिए मंगल ग्रह के कितने उपग्रह हैं, ठीक है। उपग्रह तो कितने उपग्रह हैं आप लोग बताइए मंगल ग्रह के। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दो। मंगल ग्रह के कुल दो जो है उपग्रह हैं। कौन कौन से हैं? एक है फोबोस, दूसरा है डिमोस। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखिएगा। दो उपग्रह है फोबोस और डिमोस मंगल ग्रह के, ठीक है। चलिए मैं इससे संबंधित कुछ और क्वेश्चंस करा देता हूँ। जैसे मंगल ग्रह को लाल ग्रह भी कहा जाता है। अच्छा, ये मंगल ग्रह लाल क्यों होता है? तो इसका कारण है उसमें आयरन ऑक्साइड पाया जाता है। क्या पाया जाता है? आयरन ऑक्साइड के कारण ही इसका रंग लाल होता है, इसलिए हम लोग मंगल ग्रह को लाल ग्रह के नाम से भी जानते हैं। देखिए बुध तथा शुक्र ये दो ऐसे ग्रह हैं जिसका कोई भी उपग्रह नहीं है, ठीक है, इसे भी ध्यान रखिएगा। ये सभी क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं फ्रेंड्स, इसीलिए मैं एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ आपको करा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से मन भी लग जाए और आपका एग्जाम भी अच्छे से निकल जाए। सबसे अधिक उपग्रह किसकी होती है? तो बृहस्पति की। कितनी होती है? 79 उपग्रह है बृहस्पति की। और पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह कौन है? चंद्रमा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है दाम्बुला का स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? दाम्बुला का स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि श्रीलंका, ठीक है। श्रीलंका जो है इसका राइट आंसर होगा, दाम्बुला का स्वर्ण मंदिर वहीं पे स्थित है। अच्छा, आपने नाम सुना होगा स्वर्ण मंदिर, ठीक है। तो स्वर्ण मंदिर कहाँ है? तो स्वर्ण मंदिर आपका है अमृतसर में, इसे ध्यान रखिएगा। अच्छा, इसकी निर्माण किसने करवाया था? तो स्वर्ण मंदिर का निर्माण गुरु अर्जुन देव ने करवाया था, ठीक है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। चलिए मैं आपको कुछ बातें बता देता हूँ, जैसे मेन मेन पॉइंट, जैसे ओपेरा हाउस का आपने नाम सुना होगा। ओपेरा हाउस कहाँ है? सिडनी। सिडनी कहाँ है? तो ऑस्ट्रेलिया में है, ठीक है। आपने सुना होगा झुकी हुई मीनार, जो कि कहाँ है? पीसा में है, इटली में। पेंटागन का नाम सुना होगा, ये वाशिंगटन डीसी में यानी कि अमेरिका में है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है बुद्ध गुफाओं के लिए प्रसिद्ध कार्ले किस राज्य में स्थित है? तो वो राज्य बताना है आपको कि बुद्ध गुफाओं के लिए प्रसिद्ध कार्ले किस राज्य में स्थित है। तो ए राइट आंसर होगा महाराष्ट्र, ठीक है। चलिए इसमें इतना दम नहीं है, आगे बढ़ते हैं। आगे है भारत की आज़ादी की लड़ाई के दौरान करो या मरो का नारा किसने दिया था?
ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा option number C, Mahatma Gandhi ने। मैंने आपको ऊपर में ही एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में इसको बताया था। देखिए यहाँ पे क्वेश्चंस भी आ चुका है, इसलिए मैं एक्स्ट्रा फैक्ट आपको बताता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी आपका सॉल्व हो जाए। तो देखिए, करो या मरो का नारा जो है महात्मा गांधी ने दिया था। मैंने आपको ये भी बताया था कि डू और डाई का नारा किस आंदोलन के दौरान दिया था, तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 1942 में गांधी जी ने दिया था डू और डाई यानी कि करो या मरो का नारा। चलिए नारा से संबंधित मैं कुछ और बता देता हूँ कि कौन-कौन से प्रमुख नारा है। एक नारा है आपका दिल्ली चलो और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। ये नारा जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया। भारत छोड़ो, हे राम, इन दो, ये दोनों नारा जो है महात्मा गांधी ने दिया। पूर्ण स्वराज का नारा किसने दिया? तो जवाहरलाल नेहरू ने दिया। संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया? जयप्रकाश नारायण ने दिया। वंदे मातरम का नारा किसने दिया? बंकिम चंद्र चटर्जी ने दिया। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, इसका जो नारा किसने दिया? तो इकबाल ने दिया था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आगे है हमारी आंखों में लेंस का क्या काम होता है? हमारी आंखों में लेंस का क्या काम होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आंख की फोकस दूरी को बदलना हमारी आंखों के लेंस का कार्य होता है। अब हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं लेंस से संबंधित। आप जान लीजिए कि लेंस दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से लेंस? उत्तल लेंस, अवतल लेंस। अच्छा, उत्तल लेंस और अवतल लेंस। उत्तल लेंस की क्षमता जो है हमेशा धनात्मक होगी और अवतल लेंस की क्षमता हमेशा ऋणात्मक होगी। अच्छा, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या होता है? तो डायोप्टर होता है। इसे भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। और सभी को पता होगा कि स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी है? 25 सेंटीमीटर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है स-, सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया जो है फ्रेंड्स सबसे छोटा महाद्वीप है। ठीक है, सबसे छोटा महाद्वीप है और ये पड़ता किधर है? तो दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। ठीक है, दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। अच्छा, ऑस्ट्रेलिया की खोज किसने की थी? तो कैप्टन कुक और एबल तस्मान ने किया था ऑस्ट्रेलिया की खोज। अच्छा, आपने जब पढ़ा कि ऑस्ट्रेलिया जो है सबसे छोटा महाद्वीप है, तब इस महाद्वीप में कितने देश हैं? तो टोटल कुल 22 देश हैं ऑस्ट्रेलिया महादेश में। ठीक है, इसे आप ध्यान में रखिएगा। ऑस्ट्रेलिया महादेश महाद्वीप के बारे में कुछ आपको बता देता हूँ। जैसे ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को प्यासी भूमि का भी देश कहा जाता है, लैंड ऑफ कंगारू भी कहा जाता है और the land of golden fleece भी कहा जाता है। ठीक है, इसे आप ध्यान में रखिएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला है विश्व क्षय रोग दिवस। विश्व क्षय रोग दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 मार्च को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, 24 मार्च को। विश्व क्षय रोग दिवस 24 मार्च को मनाया जाता है फ्रेंड्स। इससे संबंधित मैं एक्स्ट्रा फैक्ट क्या बता दूं, जैसे विश्व जनसंख्या दिवस ये 11 जुलाई को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस ये आपका जो है 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। विश्व पर्यटन दिवस ये 27 सितंबर को मनाया जाता है। अच्छा, बहुत से लोग जो क्षय रोग ये नहीं समझ पाते हैं। क्षय रोग यानी कि टीबी, ठीक है, टीबी, टीबी को ही हिंदी में क्षय रोग बोलते हैं। ठीक है, आप लोग इसे ध्यान में रखिएगा।
चलिए फ्रेंड्स, हम लोगों ने यहाँ पे कुल टोटल पंद्रह क्वेश्चंस किया, कुल बारह से तेरह मिनट में, ठीक है। तो पंद्रह क्वेश्चंस किया, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। और फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। मैं आपके लिए बहुत ही मेहनत करता हूँ, बहुत सारे नोट्स बनाता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल का आइकन भी प्रेस कर लीजिए। अगर आप लोग टेलीग्राम से ज्वाइन करना चाह जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम में जाकर के सर्च कीजिएगा The Study Line ऑफिशियल, ठीक है, तो आपको जो है टेलीग्राम का मिल जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।